Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज इस वीडियो में मैं आपके साथ ओपन Palazzo की cutting and stitching share करने वाली हूँ, तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए एंड तक ज़रूर देखना। तो हम सबसे पहले इसकी cutting करेंगे। ये मेरे पास रेडीमेड Palazzo है, तो इसका हम मेज़रमेंट देख लेते हैं पहले इसको ओपन करते हुए। इसी के अकॉर्डिंग मुझे अपने दूसरे वाले Palazzo को कट करना है और उसकी stitching करनी है। तो हम इसकी सबसे पहले लेंथ देख लेते हैं। यहाँ से हम इसकी लेंथ का मेज़र कर रहे हैं। लेंथ हमारी 41 इंच तैयार हमें करनी है। और यहाँ से हम इसके बॉटम की विड्थ देख लेते हैं। विड्थ हमारी 11 इंच पर है। और यहाँ से हम अपनी थाई का मेज़रमेंट कर रहे हैं, तो थाई हमारी 14 इंच है। यहाँ से आसन से हमें यहाँ तक मिलाना है, तो 14 इंच हमारी आ रही है। अब हम यहाँ पर दो प्लीट्स दी हुई हैं और यहाँ से हम अपनी बेल्ट का मेज़र कर रहे हैं, तो बेल्ट हमारी 9 इंच पर है। और यहाँ से हम अपने आसन का मेज़रमेंट कर रहे हैं फ्रंट वाले का, तो यहाँ पर 13 इंच पर हमारा फ्रंट वाला आसन तैयार हो रहा है। तो इसके बाद हम बेल्ट को माइनस करते हुए जो हमारा आसन है उसका भी हम मेज़र कर रहे हैं, तो वो हमारा 11 इंच पर हमारा आसन आ रहा है। तो जो आपको स्क्रीन पर मेज़रमेंट दिखाई दे रहा है इसी के अकॉर्डिंग मैं इसको कट करूँगी। तो हम सबसे पहले अपने कपड़े को अच्छे से सेट कर लेंगे। टू लेयर में मैंने ये कपड़ा रखा हुआ है और यहाँ पर जो हमारा आड़ा तिरछा कपड़ा है इसको हम सीधा कर लेंगे एक फट्टे के हेल्प से। तो यहाँ से सबसे पहले मैं लेंथ ले लूँगी अपनी। लेंथ हमारी 41 इंच हमें तैयार करनी है Palazzo की, तो 41 इंच पे हम इसकी लेंथ का मेज़र कर लेंगे और बेल्ट हम इसमें अलग से अटैच करेंगे तो उसका हमें माइनस कर देना है। तो हम इसमें कोई भी एक्स्ट्रा मार्जिन नहीं लेंगे नीचे की तरफ, जो हमारी बेल्ट का रहेगा उसे हमें नीचे बॉटम में फोल्ड कर देना है। तो यहाँ से हम सबसे पहले अपना ऊपर का घेरा ले लेते हैं, वो हमने 12 इंच लिया है यहाँ पर। और यहाँ से हम आसन ले रहे हैं। आसन हमारा 11 इंच पर हमें तैयार करना है फ्रंट वाला विदाउट बेल्ट। यहाँ से भी मैं 12 इंच पर निशान लगा लूँगी और इन दोनों निशानों को स्ट्रेट मिला दूँगी ऐसे। इसके बाद यहाँ से हम अपनी जो थाई का हमने लिया था मेज़र उसको उसका निशान लगा रहे हैं और आसन की हमने गोलाई दे दी है। अब यहाँ हम नीचे की तरफ अपनी बॉटम का निशान लगा रहे हैं 11 इंच पर और यहाँ से हम इसको पहले सीधा स्ट्रेट मिला देंगे। और यहाँ इन दोनों बॉटम को और आसन वाला जो हमने निशान लगाया है इनको एक सेपर पट्टी की हेल्प से इन दोनों निशानों को मिला देंगे। तो ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट है जिसके हमारे निशान सारे लग गए हैं। और अब हम इसकी cutting कर लेंगे।
जो हमने निशान लगाए हुए हैं इसी के हमें पास पास हमें अपनी कपड़े को कट कर लेना है। और यहाँ से जो हमने एक्स्ट्रा जो आड़ा तिरछा कपड़ा उसके लिए भी उसको कट करके अलग कर देना है पहले। यहाँ से मैं अब आसन की cutting कर रही हूँ। तो हमारा ये फ्रंट वाला पार्ट कट हो गया है हमारे Palazzo का, दोनों ही पार्ट कट हो गए हैं फ्रंट वाले। अब हम, हम बैक वाला पार्ट भी निकाल लेंगे। तो हमने इस कपड़े को अच्छे से पहले बिछा लेना है और जो हमने फ्रंट वाला पार्ट कट किया हुआ है इसी को हम इसके ऊपर रखते हुए अपना बैक वाला पार्ट भी निकालेंगे। तो ये साइड में किनारे है मेरी तरफ, यहाँ पर हम इसको अच्छे से सेट कर लेते हैं फ्रंट वाले पार्ट को कपड़े के साथ। कपड़े में हमारी कोई भी सिलवट ना हो, इसका हमें ध्यान रखना है। और यहाँ से मैं आसन की तरफ से ढाई इंच एक्स्ट्रा ले रही हूँ और यहाँ से दो इंच हमें एक्स्ट्रा लेना है बैक वाले पार्ट में। और इन दोनों निशानों को सीधा हमें स्ट्रेट मिलाना है बैक वाले आसन की गोलाई के लिए मिलाने के लिए। यहाँ पर मैं इसको सीधा स्ट्रेट मिला दे रही हूँ और ये हम मेन फिटिंग से इस निशान को मिला देंगे। हमें सिर्फ आसन की तरफ से ही इसको दो ढाई इंच बढ़ाना है और मेन फिटिंग हम की लेंथ जो हमारी रहेगी वो दोनों ही हमारी एक बराबर रहेगी। और बैक वाले पार्ट में हमें ये जो हमारी सेपर पट्टी है इसी के अकॉर्डिंग मैं एक्स्ट्रा मार्जिन दे दूँगी। ऊपर से डेढ़ इंच आसन की तरफ से और नीचे बॉटम की तरफ से हमें एक इंच इसका एक्स्ट्रा रखना है बैक वाले पार्ट को। तो हम बैक वाले पार्ट को पहले कट कर लेते हैं, निशान हमारे सारे लग गए हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको कोई क्वेश्चन रहे तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो ये देखिए हमारा बैक वाला पार्ट भी कट हो गया है। तो हम अब यहाँ पर पॉकेट का निशान लगा रहे हैं ऊपर से दो इंच छोड़ते हुए, और जो हमें ओपन पॉकेट का हिस्सा रखना है वो हमें सिक्स इंच पर रखना है। तो ये हमारे पॉकेट के भी निशान लग गए हैं। यहाँ पर हमें जो हमारी टक्स जो डली हुई थी उसका निशान लगा रहे हैं। इसका मिड पार्ट करते हुए यहाँ पर हम ऐसे एक प्लेट्स बना देंगे फ्रंट वाले पार्ट में। यहाँ पर मैं इसका छोटा सा कट लगा रही हूँ ताकि हमारे दोनों पार्ट में ये कट का निशान चला जाए। अब हम यहाँ से पॉकेट की cutting कर लेते हैं।
Pocket की लेंथ 13 इंच रखनी है। मैं ऐसे ही अंदाजे से इसको कट कर रही हूँ, आप इसका मेज़र करते हुए इसे कट करें। 13 इंच इसकी लेंथ है और इसकी विड्थ जो है वो 5 इंच है। तो मैं इन दोनों ही पार्ट को अलग कर लेती हूँ। तो हमारी ये पॉकेट कट हो गई है। इसके बाद हम इसकी stitching करेंगे। तो ये मेरी cutting कंप्लीट हो गई है। अब हम अपनी मशीन से इसकी stitching करेंगे। तो मैं फ्रंट वाला पार्ट ले रही हूँ, बैक वाले को हम अलग कर देंगे। तो सबसे पहले हम दोनों सीधे से सीधा मिलाते हुए यहाँ पर आसन की stitching करेंगे। पहले यहाँ पर डबल फोल्ड करते हुए हम यहाँ पर इसकी stitching करेंगे आसन की। यहाँ पर हमें पक्की सिलाई देते हुए जाना है और इसे ऐसे फिनिशिंग के साथ आसन को हमें ऐसे फोल्ड कर देना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे फ्रंट वाले पार्ट का आसन कंप्लीट हो गया है। इसी तरीके से हम अपने बैक वाले पार्ट का भी आसन की stitching करेंगे डबल फोल्ड करते हुए। फिनिशिंग के साथ हमें इसे अच्छे से फोल्ड करना है। डबल फोल्ड हम इसे ऐसे करेंगे। आपको देखने से अच्छे से समझ आ रहा होगा कि मैं इसे कैसे कर रही हूँ। यहाँ पर हम डबल सिलाई देके और इंटरलॉक भी कर सकते हैं और इस तरीके से भी कर सकते हैं आसन को फोल्ड। तो ये मेरे दोनों ही पार्ट के फ्रंट और बैक दोनों ही तैयार हो गए हैं आसन स्टिच होके। तो हम अपना फ्रंट वाला पार्ट ले लेते हैं। जो भी एक्स्ट्रा धागे होते हैं उन्हें हमें साथ साथ कट कर देना है और राइट हैंड साइड हमें ये पॉकेट अटैच करनी है। तो ये मैंने पॉकेट कट कर रखी है दो पार्ट में, तो हम इसका एक पीस ले लेंगे पॉकेट का और यहाँ पर इसका निशान लगाएंगे। ऊपर से 2 इंच इसे छोड़ देते हुए हमें यहाँ पर निशान लगाना है और नीचे की तरफ हमें ये 6 इंच पर निशान लगाना है, जो हमारा ओपन पार्ट रहेगा पॉकेट का। यहाँ से 1 इंच इसकी गहराई में सिलाई हम लगाएंगे और यहाँ से इसे सीधा स्टिच करते हुए जाएंगे। ये हमारी एक पार्ट पॉकेट का अटैच हो गया है। जो अंदर का एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे हमें कट कर देना है। अब दोनों ही साइड में कॉर्नर में हमें छोटे-छोटे कट लगाने हैं, जिससे हमारी पॉकेट के कपड़े को अच्छे से पलटने में आसानी हो जाए। तो हमने इस पॉकेट को ऐसे पलट कर एक इंच, एक पैर का मार्जिन रखते हुए इस पर बैठी सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पर मैं पहले बैठी सिलाई लगाकर पॉकेट को अच्छे से सेट कर लूँगी।
तो हमारी पॉकेट का ये एक पार्ट अटैच हो गया है। इसके बाद हम यहाँ पर अपना दूसरे पॉकेट का दूसरा जो हमने हिस्सा कट कर रखा था इसको भी स्टिच करेंगे। यहाँ से हमें उल्टे से उल्टा मिलाना है। उल्टी तरफ जो हमारा कपड़ा है उसे इसको अटैच करते हुए जाना है बैक साइड से, ताकि हमारी पॉकेट है फिनिशिंग के साथ हमारी स्टिच हो जाए पॉकेट। तो हम इस पर ये सिलाई लगाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी पॉकेट लग गई है। अब हम इसे सीधा कर लेते हैं। अब हम यहाँ पर स्टिच लगाएंगे। इसको फ्रंट वाले पार्ट से अच्छे से अटैच करने के लिए हमें यहाँ पर दोनों ही किनारों पर स्टिच लगाकर तैयार कर लेंगे। यहाँ पर भी मैं सिलाई लगाकर इसको अच्छे से पक्का कर लूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी पॉकेट अटैच हो गई है। बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारी ये पॉकेट अटैच हुई है। यहाँ पर कोई भी एक्स्ट्रा हमारे धागा हमें दिखाई नहीं दे रहा है। ये हमें इसकी गुम सिलाई की है। तो अब हम इस पे बैक वाला पार्ट रखेंगे, सीधे से सीधा मिलाते हुए हम साइड की फिटिंग देंगे। अब इन दोनों ही फ्रंट और बैक वाले पार्ट को हमें मिलाते हुए साइड में हाफ इंच मार्जिन छोड़ते हुए इस पर सिलाई लगानी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं हाफ इंच मार्जिन छोड़ते हुए इसकी stitching कर रही हूँ। ये साइड में हमारी दोनों साइड में किनारी है, तो हमें इसको पूरे को दबाते हुए stitching करनी है। तो हमारी एक साइड की ये सिलाई लग गई है। इसी तरीके से हमें दूसरे वाले पार्ट को भी स्टिच करना है। जो हमारा किनारे वाला हिस्सा है इसको हमें साइड में दबाते हुए जाना है। हाफ इंच का साइड में मार्जिन छोड़ते हुए यहाँ पर हमें पक्की सिलाई लगानी है।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे दूसरे साइड की भी सिलाई लग गई है। इसके बाद हम इसको यहाँ पर बैठी सिलाई लगाएंगे। हम इसे पहले ओपन कर लेते हैं और फ्रंट वाले साइड हमें इसको छोड़ते हुए और जो हमारी ये कपड़ा है इसे हमें बैक साइड करते हुए यहाँ पर बैठी सिलाई लगाएंगे। टॉप की सिलाई हमें यहाँ पर देनी है, बिल्कुल किनारे पर हमें यहाँ पर सिलाई लगानी है। इसे हम बैठी सिलाई इसलिए बोलते हैं, इसे हमारी बहुत फिनिशिंग आ जाती है कपड़े में। और ये किनारे पर हमें फ्रंट साइड करते हुए सिलाई लगानी होती है। हमें कपड़े को बैक वाले पार्ट की तरफ करते हुए जाना है और बिल्कुल किनारे पर हमें इसकी सिलाई देनी है। इसी तरीके से मैं अपने दोनों पार्ट को ऐसे ही तैयार कर लूँगी। फ्रेंड्स, अगर आपको कुछ समझ ना आए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूँगी जल्दी से जल्दी आपके क्वेश्चन का आंसर देने की। इसी तरीके से मैं अपने दूसरे वाले पार्ट को भी तैयार करूँगी। ये हमारा पॉकेट वाला हिस्सा है। यहाँ पर हमें किनारे पर बैठी सिलाई लगाते हुए जाना है। हमें कपड़े का भी ध्यान रखना होता है, कहीं वो नीचे से दब ना जाए, तो हमें इसे अच्छे से ओपन करते हुए stitching करनी होती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे दोनों ही पार्ट तैयार हो गए हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे दोनों ही पार्ट तैयार हो गए हैं टॉप की सिलाई लगकर। अब हम यहाँ से बॉटम की विड्थ ले ले हैं। विड्थ हमारी 11 इंच पर है बॉटम की, तो हम इसका निशान लगा देंगे और इसके बाद यहाँ से इसकी प्लाजो की मेन फिटिंग का stitching करेंगे। साइड से हमें एक इंच का मार्जिन छोड़ते हुए हमें अपनी प्लाजो की फिटिंग करनी है। मैं ऐसे ही बिना निशान लगाए कर रही हूँ, आप यहाँ पर निशान लगा लेना।
दोनों ही कपड़ों को बराबर मिलाते हुए हमें यहाँ पर अपने प्लाजो की फिटिंग कर लेनी है। तो यहाँ से हम अपनी थाई का मेज़रमेंट कर लेते हैं। यहाँ पर 14.5 इंच पर हमें थाई का हमारा मेज़रमेंट है तो हम इसका निशान लगा के यहाँ पर अच्छे से stitching करेंगे आसन से आसन को मिलाते हुए। यहाँ पर अच्छे से हमें गोलाई देते हुए stitching करते हुए जाना है। इसी तरीके से मैं अपने दूसरे वाले पैर को भी तैयार कर लूँगी। साइड में एक इंच का मार्जिन छोड़ते हुए हमें अपनी फिटिंग करते हुए जाना है प्लाजो की। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर भी हम अपनी बॉटम का दूसरी साइड में भी 11 इंच पर निशान लगा लेंगे बॉटम का। और यहाँ पर हमें पक्की सिलाई देते हुए जाना है। अब हमें यहाँ से इन दोनों दोनों पैरों को एक साथ मिलाते हुए और जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे हमें सीधा कर लेना है कट करके। एक बराबर करते हुए हमें यहाँ पर इसकी cutting कर लेनी है। तो हमारे ये दोनों ही पैर एक बराबर कट हो गए हैं। यहाँ से मैं साइड में फिटिंग जो हमारी है उसका, उसको एक बार और स्टिच करके डबल सिलाई लगा दूँगी। अब हम यहाँ से अपनी बेल्ट का मेज़रमेंट ले रहे हैं। मुझे राउंड में इलास्टिक लगानी है। ये हमारी बेल्ट 27 इंच आई है। तो हमें यहाँ पर एक फोर पॉइंट फाइव इंच चौड़ी पट्टी लेनी है और इसकी जो हमें लेंथ रखनी है तैयार, वो हमारी ट्वेंटी सेवन इंच हमें तैयार रखनी है। तो ये मेरे पास ट्वेंटी वन इंच की चौड़ी कपड़ा है। यहाँ पर हमें एक और इतना ही कपड़ा लेते हुए अपनी बेल्ट को ट्वेंटी सेवन इंच में तैयार कर लेना है। तो ये मैंने इसको अटैच कर लिया है और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे हमें कट कर देना है। राउंड में हमें इसको सील लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी बेल्ट तैयार हो गई है। हमें इसकी गोल सिलाई कर ली है। तो अब हम यहाँ पर इसको अटैच करेंगे।
हमें बेल्ट को नीचे की तरफ रखते हुए यहाँ पर इसकी stitching करनी है, हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए। यहाँ पर हमें एक प्लीट्स बनानी है, अपनी तरफ इसका फेस रखते हुए यहाँ पर हम एक इंच चौड़ी प्लीट्स तैयार करेंगे और ऊपर की तरफ हमें हाफ इंच मार्जिन छोड़ते हुए हमें इसकी सिलाई करनी है। बेल्ट के कपड़े को और हमें जो प्लाजो का घेरा है इसको हमें बराबर मिलाते हुए यहाँ पर stitching करते हुए जाना है। यहाँ पर हम इसकी अच्छे से गोलाई कर लेंगे कट करके कपड़े को। ये हमारा बैक वाला आसन है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं हाफ इंच मार्जिन छोड़ते हुए यहाँ पर इसकी stitching कर रही हूँ। ये हमारी pocket है, इसे भी हमें अच्छे से फ्रंट वाले पार्ट की तरफ करते हुए इसकी stitching करनी है और यहाँ पर भी हमें एक प्लेट्स तैयार करनी है। इस, इसका फेस हमें दूसरी तरफ करना है। ऐसे इसको दबाते हुए हम यहाँ पर इसकी stitching कंप्लीट करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी बेल्ट प्लाजो की बेल्ट अटैच हो गई है। अब हम यहाँ पर इलास्टिक अटैच करेंगे। इसको हमें इलास्टिक लगाना है यहाँ पर, तो हम ये इलास्टिक ले रहे हैं। इलास्टिक मैं 14 इंच पर ले रही हूँ। यहाँ पर 13 इंच हमारी तैयार रहेगी और 14 इंच में इसको डबल फोल्ड में इसको कट कर लूँगी। तो हमारी ये इलास्टिक कट हो गई है। इसके बाद यहाँ पर हम इसका मेज़र करेंगे जो हमारी बेल्ट तैयार हुई है। ये हमारी 26 इंच तैयार हुई है, तो इसका हमें हाफ करना है। तो ये हमारा 13 इंच आ जाएगा और एक इंच हमें एक्स्ट्रा लेना है। इसी के अकॉर्डिंग हमने अपनी इलास्टिक को कट किया है। यहाँ से हमें इन दोनों को ऊपर एक दूसरे के ऊपर रखते हुए ऐसे stitching करनी है। इलास्टिक को हमें अच्छे से यहाँ पर पक्का कर लेना है, चार पांच सिलाई लगाकर।
यहाँ पर मैं इसे अच्छे से पक्का कर लूँगी अपनी इलास्टिक को, ताकि ये हमारी खुल ना जाए। तो ये हमारी इलास्टिक तैयार हो गई है। हम इसे स्ट्रेच करके देख लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पर अपनी इलास्टिक लगाएंगे। राउंड में मुझे इसमें इलास्टिक लगानी है। यहाँ पर ऐसे डबल फोल्ड करते हुए हम कपड़ा जाएंगे और यहाँ किनारे पर हमें बैठी सिलाई लगानी है। हमें ये ध्यान रखना है कि हमारी जो सिलाई चलेगी वो इलास्टिक पर ना चली जाए। हमें सिर्फ कपड़े पर ही सिलाई लगानी है, इलास्टिक पर हमें सिलाई नहीं लगानी होती है, क्योंकि इसके बाद अगर हम इलास्टिक पे सिलाई लगाएंगे तो वो हमारी स्ट्रेच नहीं हो पाएगी। यहाँ पर बिल्कुल किनारे पर हमें इसकी stitching देते हुए जाना है। यहाँ पर हाफ इंच कपड़े को हमें अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए यहाँ पर अच्छे से फिनिशिंग के साथ हमें अपनी इलास्टिक को अटैच करना है। आपको देखने से अच्छे से समझ आ रहा होगा कि मैं कैसे कर रही हूँ। बिल्कुल यहाँ किनारे पर हमें यहाँ पर सिलाई लगाते हुए जाना है। हमें इलास्टिक को अच्छे से स्ट्रेच करते हुए बाहर की तरफ निकाल लेना है और यहाँ से कपड़े को फोल्ड करते हुए हाफ इंच अंदर फोल्ड करते हुए यहाँ पर सिलाई देते हुए जाना है। यहाँ पर ऊपर की तरफ हमारा जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा रहता है हम उसे छोटी-छोटी प्लेट्स भी बना सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी इलास्टिक लग गई है। यहाँ पर भी हमें छोटी सी प्लेट्स बनानी होगी। हमारी इलास्टिक लगकर कंप्लीट हो गई है। जो भी एक्स्ट्रा धागे हैं उन्हें हमें साथ-साथ कट कर देना है। तो अब हम इस इलास्टिक को अच्छे से स्ट्रेच कर लेंगे और ये पलट ना जाए इसके लिए हमें यहाँ पर बैठी सिलाई लगानी होगी।
हमें इसको अच्छे से स्ट्रेच कर लेना है पहले और कपड़े को एक इक्वल कर लेना है। और यहाँ पर हमें बीच इसके सेंटर में यहाँ पर एक बैठी सिलाई लगानी है। यहाँ पर हम कपड़े को इलास्टिक को अच्छे से स्ट्रेच करते हुए जाएंगे और एक सिलाई लगाते हुए जाएंगे। यहाँ पर हमारी सिलाई का बकिया है उसे हमें छोटा रखना होता है जब हम इलास्टिक के ऊपर stitching कर रहे होते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आपको देखने से अच्छे से समझ आ रहा होगा कि मैं कैसे कर रही हूँ। तो ये हमारी इलास्टिक लग गई है। जो भी एक्स्ट्रा धागे होते हैं उन्हें मैं साथ-साथ कट कर देती हूँ। तो इसको मैं अभी आपको ओपन करके दिखा देती हूँ। ये हमारी इलास्टिक अच्छे से लग गई है। इसके बाद हम अपनी बॉटम को भी फोल्ड कर लेंगे। ये हमारी बॉटम हमारी बची हुई है, हम इसकी अब stitching करेंगे। ये मैंने निशान लगा लिए हैं लेंथ का मेज़र करते हुए। तो जितना हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा होता है उसे हमें यहाँ पर फोल्ड कर लेना है। यहाँ पर हाफ इंच ऐसे फोल्ड करते हुए यहाँ पर मैं राउंड में इसकी stitching कंप्लीट करूँगी। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो please like, share and comment and subscribe my channel. और साथ में आप बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियो के बारे में समय पर नोटिफिकेशन मिलती रहे। आप हमारे चैनल को इसी तरह से सपोर्ट करते रहें, प्यार देते रहें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने अपने एक साइड के पैर की बॉटम को स्टिच कर लिया है। यहाँ पर हमें इसे पक्का कर देना है। इसी तरीके से मैं अपने दूसरे वाले पार्ट को भी तैयार कर लूँगी, बॉटम को ऐसे फोल्ड करते हुए। यहाँ पर मैं इसकी stitching कंप्लीट करूँगी हाफ इंच फोल्ड करते हुए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा दूसरे साइड का भी बॉटम तैयार हो गया है। यहाँ पर मैं इसे पक्का कर दूँगी। तो हमारा ये प्लाजो सिलकर कंप्लीट तैयार हो गया है।
मैं इसको आपको अच्छे से ओपन करके दिखा रही हूँ। ये हमारे दोनों साइड के पैर भी तैयार हो गए हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको कुछ समझ ना आए तो कोई क्वेश्चन रहे तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो हमारा ये प्लाज़ो कंप्लीट स्टिच होकर तैयार हो गया है। Thank you for watching.